जैन फ्रेंड Job Search में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बड़ी अपडेट के बारे में जो कि आपकी आउट हुई है, जिसमें आपका एडमिट कार्ड जारी किए गए हैं। 14 Gorkha Training Centre की तरफ से आपकी रिक्रूटमेंट आउट की गई थी, उसमें आपके एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। बहुत ही फास्ट प्रोसेस उसकी रखी गई है, जो कि हिमाचल प्रदेश शिमला के पास में आपका सुबोधु है, वहाँ पे आपके ये वैकेंसी जारी की गई थी। तो आपने पहले यदि आपका नोटिफिकेशन इसमें जारी किया गया था, उस टाइम में आपकी पूरी जानकारी दी गई थी। ये वेबसाइट है हमारी, इस पर आपको एडमिट कार्ड परमिट देखने को मिलेगा। जल्दी ही एडमिट कार्ड पहुंचने वाले हैं। आपके कैंडिडेट के मोबाइल पर ट्रैकिंग मैसेज आने स्टार्ट हो चुके हैं। मैं आपको दिखा देता हूं कि कौन सी वैकेंसीज आपकी आउट की गई थी। यदि आपने एप्लीकेशन फॉर्म नहीं फिल किया था तो आपको जानकारी रहना भी ज़रूरी है। स्क्रीन पे आप ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं। 14 Gorkha Training Centre की तरफ से आपकी पिछले मंथ में ही ये आपका लास्ट डेट था, जिसका एग्ज़ाम अभी आपका जारी, एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। सुबाथू हिमा शिमला हिल्स, ये आपका हिमाचल प्रदेश में सोलन के पास में ये डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, जिसमें आपकी वाशरमैन की जनरल की एक पोस्ट आउट की गई थी। पेंटर के लिए एक कैंडिडेट था जिसका एडमिट कार्ड के लिए मैसेज आया है सिक्सटी सेवन परसेंट पे। टेंथ में आपके जिसके सिक्सटी सेवन परसेंटेज हैं, जो कैंडिडेट का एडमिट कार्ड के लिए मैसेज आ चुका है, जो कि आपके नॉर्मल मोबाइल पे ट्रेडिंग टैगिंग मैसेज आएगा। ट्रैकिंग के मैसेज के आधार पर आप पता कर पाएंगे कि आपका एडमिट कार्ड वहां से जारी हो चुका है। इसके बाद में एमटीएस सफाई वाले के लिए जनरल की एक पोस्ट थी, ओबीसी के लिए और एक्सर्विसमैन के लिए एक पोस्ट थी। बहुत ही कम पोस्ट आपकी जारी की गई थी। कैंडिडेट ने फॉर्म भी कम ही अप्लाई ही किए गए हैं। इसमें आपकी बात करें कि आपका क्या एग्जाम में आएगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सिलेबस में आप यह दिया गया है। डेढ़ सौ नंबर का आपका पेपर रहेगा। जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग आपकी रहेगी पचास नंबर की, सॉरी पच्चीस नंबर की मैथमेटिक्स आई, ये भी पच्चीस पचास पच्चीस नंबर की आपकी रखी जाएगी। जनरल इंग्लिश है वो पचास नंबर की और जनरल आंसर्स आपके पचास नंबर के। इस प्रकार से आपका डेढ़ सौ नंबर का आपका पेपर रहेगा। और साथ में ही हो सकता है एडमिट कार्ड में पता चल जाएगा कि स्किल टेस्ट भी साथ में करवाया जा सकता है। इसमें बहुत ज़्यादा कैंडिडेट नहीं बुलाए जाएंगे, ये आपको मैं पहले भी बता दूं कि आपको पहले भी इसमें दिया गया था। इसमें सेलेक्टेड कैंडिडेट जैसे कि आपके शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को ही बुलाया जाएगा, सभी कैंडिडेट को यहाँ पे नहीं बुलाया जाएगा। तो ये पूरी जो भी कैंडिडेट होंगे शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होंगे, जिनका भी एडमिट कार्ड आएगा और उसमें एक ही साथ में पूरी प्रोसेस कंप्लीट करवाई जा सकती है। तो जो भी कैंडिडेट हैं जिनका भी एडमिट कार्ड आता है, एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। अभी मैं आपको दिखा देता हूं जो ट्रैकिंग नंबर जहां से आपका एडमिट कार्ड जारी किया गया है। सुबह स्क्रीन पे मैंने आपकी Official website जो कि आपके स्पीड पोस्ट ट्रैकिंग के लिए निकालते हैं, उसमें आपका जीवनी आप देख सकते हैं। यहाँ से मैंने आपको देख कंप्लीट यहाँ दो तारीख को जो ही आपका स्पीड पोस्ट बुकिंग हुआ है, सुबाथू से लिए आपके आइटम बुक हुआ है। इन कैंडिडेट का हरियाणा बिलोंग करते हैं, अम्बाला के पास इनका पहुंच चुका है। इसके बाद में जल्द ही इनके पास एडमिट कार्ड रिसीव्ड हो जाएगा।
तो जो भी कैंडिडेट हैं जिनका भी एडमिट कार्ड आता है, एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं। एग्ज़ाम डेट और बाकी की इन्फॉर्मेशन जल्द ही पता चल जाएगी, जल्द ही इनके एडमिट कार्ड रिसीव्ड हो जाएंगे। और आपका जो भी आपका स्पीड पोस्ट या रजिस्ट्री पोस्ट के आपके माध्यम से आ रहे हैं तो आपका ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। यदि आपका इस पर ऐसा मैसेज आ चुका है, जैसे कि मैं आपको मोबाइल में दिखाता हूँ कि किस प्रकार का मैसेज आपके पास आएगा, तो उस प्रकार से यदि अपने तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं कि इस प्रकार से यदि आपका सुबाथू से कोई आपका स्पीड पोस्ट कराया हुआ है दो तारीख में या अगले कुछ डेज में आपका स्पीड पोस्ट होंगे, एक साथ सभी एडमिट कार्ड स्पीड पोस्ट नहीं किए जा सकते, इसलिए आपके कुछ अगले दिनों में भी आपकी स्पीड पोस्ट करवाए जाएंगे। टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यदि आपके पास अभी तक मैसेज नहीं आया तो हो सकता है अगले कुछ दिन तक आपका मैसेज जल्द ही आ जाएगा। और बाकी की थर्टी नाइन गोरखा रेजिमेंट वाराणसी का भी जल्द ही एडमिट कार्ड आएंगे, उनकी भी प्रोसेस बहुत ही फास्ट होने वाली है, जिसमें भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। वन मंथ के अंदर आपके एडमिट कार्ड जारी आ जाएंगे, तो आप जल्द से जल्द उसकी भी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पे आप ये देख सकते हैं, ये सुबह का मैसेज आपको दिखाई दे रहा है, जिसमें आपका कल का ये लेटर आपका रजिस्टर्ड पोस्ट किया हुआ है। यहाँ पे आप ट्रैकिंग नंबर ये सब कुछ दे सकते हैं। इसमें आपका कोई भी फर्जी नहीं है, मैंने पूरा आर्टिकल नंबर लिया है और उनको खुद को ट्रैकिंग किया है। सही बिल्कुल आपका जैसे कि मैंने अभी दिखाया है, सेम आपका उसी सेंटर से आपका एडमिट कार्ड के लिए सेंड किया गया है। तो आप टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल सही फर्जी कोई भी चीज़ इसमें नहीं रहने वाली है। अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। जैसा आपके पास नॉर्मल मैसेज में आएगा इस प्रकार से आप खुद भी ट्रैकिंग करके देख पाएंगे अपना खुद का नंबर, और उसके बाद में अपनी तैयारी स्टार्ट कर दें। इसी मंथ के अंदर तक आपकी एग्ज़ाम होगी, तो टाइम आपके पास बिल्कुल भी नहीं है। जो भी आपका सिलेबस मैंने बताया है इसकी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर उपलब्ध है। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक वीडियो के नीचे है, जो कि previous question paper भी वहां पे आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। पिन मैसेज में आप चेक करेंगे तो बहुत सारी पीडीएफ आपकी लेटेस्ट ही अपलोड की गई है, फ्री ऑफ कॉस्ट, आराम से आप डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट चीज़ों को ऐसा न माने कि आपको उसमें कुछ नहीं आएगा। यदि आप पैसा दे के खरीदते हैं तो उसको पढ़ना आप ज़्यादा ज़रूरत समझते हैं, और फ्री ऑफ कॉस्ट वाली चीज़ों को आप ऐसे ही समझ के छोड़ देते हैं, उसमें से ही क्वेश्चन आपके आ जाते हैं। इसलिए आप ज़रूर कोशिश करें कि जो भी पीडीएफ उपलब्ध कराई गई हैं उनको एक बार रीडिंग ज़रूर करें, जिससे हो सके कि आपके उसमें पाँच से सात क्वेश्चन भी आते हैं तो वो बहुत ही बेटर आपके लिए रहेंगे। जय हिंद दोस्तों।